नमस्कार वे दोस्तों अभी तक तो अमरीका वाले उसका जवाब नहीं दे पाए थी शर्पजवाईटेन का उसका जवाब देते हैं उससे पहले ही रूस ने जटका दे दिया अब ये रूस का जवाब तयार करेंगे तब तक कनाडा ने जटका दे दिया मतलब ये जो जटके किया था हम नहीं करें ये बात खुद विश्गुरू ने बोली हुई है हम अपनी तरब से कोई बात नहीं करें कि मैं 30 साल तक भीक मांग के खाया तो मतलब कि मैंने बोल ला था ना कि तुमारा जिंगाला लाहूर करवा के छोड़ेगा ये करवा के छोड़ेगा मैड इन का कुछ करेगा तो रशिया हमारा दोस्त है अब रूस कुछ करेगा चलो हम उसे चाइना से दोस्ती कर लेते हैं सुने हैं चाइना वाला भी जटका देने जा रहा है सुनने में तो देख यहीं आया है चलो पहले तो ना आपको आप लोगों की नूज ही बता दी जाए के खुलासा किया कि रिपोर्ट में का आगया कि रूस के विरोध के बावजूद भारत ने व्यापार रोकने के लिए अस्तक्षेप नहीं किया रिपोर्ट में सुत्रो और शिमा सुलक के डेटा के आधार पर का आगया कि रूस के खिलाप युकरेन की रक्ष्या का समर्तन क के लिए अधियारों का ट्रांसपर एक वरस से अधिक समेशे हो रहा है अभी अगर आपको बताओं तो मैंने एक साल पर ले बोल लिया था कि रूश के खिलाप युक्रेन जो अधियार इस्तेमाल कर रहा है वो बारत के अधियार है मेडिन इंडिया के अधियार है आपको कि रहेकना पंजाब का कनेक्शन कैसे जूडता है है बारतिया अधियार नीर्मात नियम अधियारों के इस्तेमाल को नीतक सिमीत्र करता है जिनोंने इसे खरीद्या है अनि अन्धिक्रत ट्रांसपर ओने पर पविश्य में विक्री रोकी जा सकती है रिपोर्ट में तीन भारतिया दिकारियों के अवाले से कागा कि रूस ने कम से कम दो मौकों पर इसमुद्य को उठाया है कुछ भारतिया दिकारी बोल रहे हैं बात है बारतिया दिकारी कि दो मौकों पर रूस ने इसमुद्य को उठाया दो बार आपको बता भी चुके हैं पहले इसमें रूसी विदेश मंतरी सर्गेई लाकरो और डॉक्टर एसजस संकर के बीद जुलाई में मीटिंग भी सामिल है जुलाई का याद कर लेना जागे पीछे देख लेना आप यूटूब चैनल के प्रणा लिंक है ओपिशल दिपक वजी यूटूब चैनल के उपर राइटर्स की रिपोर्ट के मुताबिक रूस और बारत के रक्षय मंतराले ने इससे जुड़े सवाल का जवाब नहीं दिया याद किया है यह उसका एक फिजदी से भी कम है रिपोर्ट में इस बात की पूश्टी नहीं हो सकी कि क्या यूरोप के देशों ने इसे यूक्रेण को दान में दिया या फिर उसे बेच्चा है यूक्रेण को बारतिया युद्ध जामगरी वेजने वाले यूरोपिया यूक्रेण यात्रा का किसी वितरह से कोई और रूस की और से निकाला जाए मुलकात के दौरान रूसी रश्ट पतिर पुतिन ने कहा कि वो इस साल अभी बारति ने कोई कारवाई नहीं की पारतिया दिकारी ने का कि बारति स्तिती पर नजर बनाये लिएक इन्टराज्ज पर किजान कारे रखने वाड़े एक रक्षा उद्योग के कारी के साथ उन्होंने कहा कि आप पूर्ति को कम करने के लिए बारति ने कोई कारवाई नहीं की है यूग्रेण इटली सपैन और चैक्डन राज्जे के रक्षा मंतरा लिन बीस पर कोई टिपनी नहीं की है अगर आपको बताएं दूसरी बात दूसरी बात तो आपके लिए बहुत ही खतरना कोने वाली है यह दो था रूस का रूस ने बोल दिया कि यहां इसकी रिपोर्ट देना एक बार अब लगता है दो बारा फिर जाना पड़ेगा अपने फैंकुशाब को भी जाना नकली वाले जुर जुर शेवन है इनको फिर चाना पड़ेगा पुतिन के पास फिर पुतिन बुला लेगा बारत अपने कंडिएट जिताने के लिए दे रहा पैसा कनाड़ा की खुपिया जन्सी ने लगाया आरोप बारती उचायुक्त ने ओहो दिया जवाब यह जवाब और दुस परचार अभियान चलाकर उनके देश के परवाशी समुदाव को प्रवावित करते हैं रिपोर्ट कहते हैं कि बारत ने कनाड़ा की अंदरुनी राजनीती में भी अस्तक्षेप किया है और तमाम अथकंडे अपना कर अपनी पसंद के नेताओं को संसे तक पोचा आने बार रहा है आगया पंजावा कनेक्शन जोड़ दिया ना खालिस्तानी अभी सुनते जाओ दा ग्लोबल एंड मेल के मुताबिक बारत पर कई आरोप लगाने वाड़ी इस रिपोर्ट को सी आई CSIS ने कंट्री समरीज नाम दिया है रिपोर्ट में कहा गया कि बारत सरकार अपनी पसंद के उमीदारों को मदद करती है इसमें जिसमें नामंकन प्रक्रिया में हस्तक्षेव भी सामिल है इस तरह से सरकार एक दखल की कोशिश की जातिया रिपोर्ट में सुरुक्षय और खुबी आजन्सियों और संग येवीवावको सेमिली जानकारी के आदार पर ये दावा किया गया है इसमें का अगा कि बारत परमुक पदो पर रहने वाले कनाडाई लोगों के खिलाप विदेशी अस्तक्षेव गतिवीदियों में सलंगन बारत सरकार द्वारा की गई इन गतिवीदियों में बारत सरकार के रणनितिक आपतियों को प्राप्त करने के लिए गुप्त और ब् वही बात बॉलता जो अमेरिका बोलता है। यह तुम्हारे को पता होना चाहिए ठाब सरकारत संवकार भावय प्लें नब्यान ओ, कमाल ही कर दिया भाई, CSIS दतावेज, चीन, रूस, इरान और पाकिस्तान को भी कनाड़ा में विदेशी अस्ताक्षेव कतिवी दियों को अंजाम देने वाले देशों के रूप में पैचानता है, देखले ना किसके साथ नाम आगे, पाकिस्तान के साथ नाम जोड दिया, खूपिया दस्तावेज संके देते हैं कि चीन सबसे गंबीर विदेशी अस्ताक्षेव का खतरा है, रिपोर्ट में कागा, रूस द्याजातर कनाड़ा में दूस परचार भियानों में सामिल है, जबकि इरान, इरानी कनाड़ा ही लोगों को चुप कराना चाहता है, पाकिस अब जबाद रूस जबाब देना, उसके बाद अस्ट्रियलिया तयार हो रहा है, उदर से इरान, चेक घंडराज्य और यह सब खड़े हो जाएंगे, और यूके, इंग्लेंड, इंग्लेंड वैसे खड़ा होने जा रहा है, इंग्लेंड तो सीधा नाट्टो में जा रहा ह हिलेंड ůडर नाट्टो से ना शना पास होने जा रहा है, और शना कोण सा है, वो तो देखो हमारे से बैथर तो यह लोग जानते हैं, छलम बात चल गो ज्यादा जानते हैं, कोण सांकसा पास होने जा रहा है, हम से रप इतना एक हैंगे, मुवारव को खालसा जी, आपने क कोई क्या राय इसके बरें उपनी रायर खना दोस्ता आपके राय का इंतजार रहेगा सभी साथियों को राम राम नमस्कार आदाब सस्रीयकाल वीडियो को ज्यादा ज्यादा शेर चैनल को सब्सक्राइब और बैल आइकोन को जुरुद बना दोस्तो ओपीशल दिपक पोजी यूटूब चैनल बात हकोर सच्की करेंगे हक सच्की बात हम करेंगे वीडियो को शेर करने के जमेमारी आप लोगों की गज के आखो वहे गुरुजी का खालसा वहे गुरुजी की पते